So hello and welcome back again to another new video. So guys, कैसे हो आप सभी? I hope आप सब मस्त होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि बहुत लोगों के डिवाइसेस के अंदर Android 12 का अपडेट अभी तक नहीं मिला है। तो वो अपडेट कैसे मिलेगा आप लोग को और उस अपडेट को अपडेट करने के लिए आपको क्या ऐसा ट्रिक्स यूज़ करना पड़ेगा जिससे आपका जो है Android 12 का अपडेट मिले Oppo A55 के डिवाइस के अंदर। जैसे कि देख सकते हो, आपको दिखता होगा ये है मेरा Oppo A55 का डिवाइस। तो इस डिवाइस में मैं आपको चेकआउट करके दिखा सकता हूँ, मुझे तो अपडेट मिला है, बट बहुत सारे ऐसे डिवाइसेस के अंदर अभी तक देखने को नहीं मिला है Android 12 का अपडेट। तो कैसे मिलेगा, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इसके लिए आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, बस सिंपली से आपको इस वीडियो को वॉच करना पड़ेगा। और मैं साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूँ कि कैसे आपको अपडेट मिलेगा और आपको ऐसा क्या टेक्निक यूज़ करना पड़ेगा और आखिर आप लोग को अपडेट अभी तक क्यों नहीं मिला है, इसके ऊपर फुल बात करने वाला हूँ मैं। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए। वीडियो को ज़रा से स्किप करके मत देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को SCRIBE जरूर कीजिएगा ताकि आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग तक मिलती रहे और वीडियो को ज़्यादा SHARE कीजिएगा। तो चलिएगा इस वीडियो को शुरू। सो गाइज, अभी तक आप लोगों को Android 12 का अपडेट देखने को क्यों नहीं मिला है, मैं सबसे पहले बात कर लेता हूं कि Android 12 का अपडेट अभी नहीं, बहुत पहले ही आ चुका है। अभी तो ये लेटेस्ट Android 12.1.1 का अपडेट देखने को मिला है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो बताया था कि आप लोगों को अपडेट कैसे करना है और हमें जो कि है नया अपडेट कौन सा अभी देखने को मिला है। तो बेसिकली यहाँ बात कर लिया जाए, जैसे कि देख सकते हो अपडेट अवेलेबल जो कि 12.1.1 ये मेरा नया अपडेट हमें मुझे देखने को मिला है अपने डिवाइसेस के अंदर। हो सकता है बहुत लोग के फ़ोन में अभी तक ये देखने को मिला है और बहुत लोग के फ़ोन में अभी तक देखने को नहीं मिला है। ये तो नहीं, इससे पहले वाला Android 12 भी देखने को नहीं मिला है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले यहाँ बात कर लिया जाए कि सबसे पहले आपको फ़ोन को रीस्टार्ट करना पड़ेगा। ठीक है, आपको प्रेस करके रखना है पावर बटन को और रीस्टार्ट कर देना है। जैसे ही आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाता है तो रीस्टार्ट करने के बाद आपको सेटिंग्स में चले जाना है। याद रखें, फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है, यानी कि Oppo A55 के डिवाइस के अंदर सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे चले जाना है। अगर आपको ऊपर से ऑप्शन अगर शो करता है अपडेट अवेलेबल का, और ऊपर से अगर शो नहीं करता है तो आपको अबाउट डिवाइसेस में चले जाना है। अबाउट डिवाइसेस में जाने के बाद आपको यहाँ न्यू वर्जन अवेलेबल में आपको सर्च करना है, सेलेक्ट करना। अगर यहाँ न्यू वर्जन अवेलेबल नहीं भी शो करता है तो आपको यहाँ सिंपली से टैप कर देना। जैसे ही आप टैप कर देते हो तो नीचे देख लेना है कहीं मेरा अपडेट आया है कि नहीं। अगर नहीं आया है तो आपको तीन डॉट यहाँ दिखता होगा, आपको सिंपली से टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको बीटा प्रोग्राम करके एक ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली से वहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। जैसे ही आप सेलेक्ट कर देते हो तो हो सकता है यहाँ पर चांसेस आपको आ सकता है अपडेट मिलने का। जैसे चुका है इसीलिए मुझे शो नहीं कर रहा, हो सकता है आपके डिवाइस के अंदर ये शो करे, हो सकता है ये डिवाइसेस के आपके डिवाइसेस के अंदर ये मिले, तो आपको ये टेक्निक को ज़रूर यूज़ करना है। फिर से मैं बैक चले जाता हूँ, सेटिंग में जा करके अपडेट में चले जाना है और तीन डॉट यहाँ दिखता होगा, देख सकते हो। आपको सिंपली से टैप कर देना है, आपको बीटा प्रोग्राम में चले जाना है। बीटा प्रोग्राम में जाने के बाद आपको यहाँ पर चेकआउट करना है कि हमें मिला है कि नहीं। अगर यहाँ मिलेगा तो आपको यहाँ सेलेक्ट कर देना है, यहाँ से भी चांसेस मिल सकती है आपको अपडेट मिलने का। तो ऐसे करके आप जो है Android 12 का अपडेट देखने को मिल सकता है। सेकंड प्रोसेस की बात की जाए, सेकंड प्रोसेस आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद तीन डॉट फिर से दिखता होगा आपको, सिंपली से यहाँ टैप कर देना। टैप करने के बाद आपको ऑटो अपडेट में चले जाना है। याद रखें ऑटो अपडेट में जाने के बाद आपको यहाँ दो ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। आपको यहाँ ऑटो अपडेट में सेलेक्ट कर देना। जैसे ही आप सेलेक्ट कर देते हो तो चार ऑप्शन आपको दिखेगा, WiFi and mobile data, WiFi mobile data, do not allow. हो सकता है शायद आप जो कि है आपका जो वाईफाई के थ्रू आपका अपडेट आए, इसीलिए आपको वाईफाई एंड मोबाइल डाटा में सेलेक्ट करना है। ये सेटिंग्स को आपको यूज़ करना है एकदम हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट जो कि आपको अपडेट मिलेगा Android 12 का, अगर आपको अभी तक देखने को नहीं मिला है। याद रखें फिर से ऑटो अपडेट में जाना, मैं फिर से बता देता हूँ। उसके बाद वाईफाई एंड मोबाइल डाटा, अगर आप हो सकता है फ्यूचर में या पास्ट में अगर आप वाईफाई से वाईफाई के थ्रू आप अपडेट किए होंगे या नहीं भी किए होंगे, हो सकता है अपडेट वाईफाई के थ्रू आपको अवेलेबल होगा, इसीलिए अभी तक आप लोगों को देखने को नहीं मिला होगा, तो आपको वाईफाई एंड मोबाइल डाटा में आपको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद आपको मिनिमाइज़ करना है। मिनिमाइज़ करने के बाद पूरा डाटा क्लियर करना है यहाँ होम स्क्रीन से। उसके बाद आपको नेट को अपना ऑन करना है, ठीक है गाइस। नेट को ऑन करने के बाद एक बार और चेकआउट कर लेना है सेटिंग्स में जा करके कि आपका अपडेट मिला है कि नहीं मिला है। फिर से अब आओ, अब आओ डिवाइस में जाना है, फिर न्यू वर्जन मुझे तो मिला है तो मैं न्यू वर्जन ही बोलूँगा। अगर आप लोग को नहीं मिला तो आपको चल जाना है और वहाँ से तीन डॉट में जाकर बीटा प्रोग्राम में फिर से आपको चेकआउट करना है। यहाँ से भी अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको बैक ले जाना है, यहाँ पर आपको शो करेगा। यहाँ से भी नहीं मिलता है तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको वेट कर लेना है। क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ अपडेट इसीलिए नहीं मिलता है क्योंकि क्योंकि अपडेट जो होता है हमारा रो वाइज रोज आता है, हमारा लिस्ट होता है। अगर वो रो में हमारा डिवाइस का लिस्ट रहेगा, नाम रहेगा, तो 100% हम लोग को अपडेट देखने को मिलेगा। और बहुत लोग को मैं ये भी बोलना चाहता हूँ, बहुत लोग ये बोलते हैं कि अपडेट करने से हमारा फ़ोन हैंग करता है, ये करता है, वो करता है, तो आप लोग गलत हो। अपडेट करने से हमारा फ़ोन हैंग नहीं करता है, हमारा फ़ोन परफॉर्मेंस फास्ट हो जाता है। हो सकता है कोई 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 डिवाइसेस के अंदर देखने को मिलेगा, बट तुरंत पर तुरंत यहाँ 2-3 दिन के बाद या 10 दिन 15 दिन के बाद या 1-2 महीना के बाद हमें एक और नया अपडेट देखने को मिलता है। अगर उस अपडेट को अगर आप अपडेट कर लेते हो तो 100% आपका जो प्रॉब्लम वो ख़त्म हो जाएगा। तो वो आपको अपडेट कर लेना, अगर आपको वेट कर लेना, अपडेट अगर आप नहीं करते हो तो वो आपका जो है अंडर प्रोसेस में चला जाता है। यानी कि अगर जैसे कि देख सकते हो मुझे ये अपडेट मिला है, मैं अगर नहीं करूँगा तो 1 से 2 महीने के अंदर हो सकता है पंद्रह दिन दस दिन के अंदर ये वापस री सॉल्ट में चला जाएगा, री अपडेट में चला जाएगा। यानी फिर से जब तक मेरा क्राइटेरिया पूरा नहीं होगा अपडेट को रिलेटेड, तब तक मुझे ऐप अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। और आपको मैं एक चीज़ और बता देता हूँ कि जल्दी से जाकर चेकआउट कीजिए, वाईफाई से चेकआउट कीजिए और मोबाइल डाटा से चेकआउट कीजिए। जो भी मैंने फंक्शन बताया, जो भी मैंने फीचर्स बताया, वो सबको आप यूज़ कीजिए। हो सकता है आप लोगों को अपडेट देखने को मिलेगा, और अगर नहीं भी देखने को मिलता है तो हो सकता है आपका डिवाइसेस का नाम अभी तक आया नहीं है, तो आपको वेट कर लेना है। और उससे भी नहीं आता है तो एक आखिरी और लास्ट उपाय मैं बता देता हूँ, सॉल्यूशन, सबसे बेहतरीन ट्रिक्स, आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, क्लियर डाटा पूरा कर देना है, जड़ से ख़त्म कर देना है। उसके बाद आपका जो फ़ोन है पूरा न्यू हो जाएगा। न्यू होने के बाद हो सकता है शायद दस दिन, पंद्रह दिन, दो महीना या तुरंत ही अपडेट देखने को मिले। तो ऐसे करके जो आप है Android 12 का अपडेट देखने को मिल सकता है। और कैसा लगा वीडियो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें, अपने भाई को सपोर्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।